अंजली अपनी सास और पती के साथ रहती थी, शुरुवात में तो दिन शांती से बीते, लेकिन कुछ समय बाद दोनों में जगड़े होने लगे। इन जगड़ों ने घर का माहौल खराब कर दिया, इन बातों की वज़े से उसका पती भी परेशान रहता था। अंजली को लगने लगा कि वो अब अपनी सास के साथ नहीं रह सकती, क्योंकि रोज रोज के जगड़ों के कारण पूरे परिवार में उसकी बदनामी हो रही थी और पती की गरीबी की वज़द दूसरा घर लेकर अलग रहना संभव भी नहीं था। इसलिए अंजली ने अपनी सास को ही रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया, अंजली के चाचा एक बड़े डाक्टर थे, वह उनके पास गई और अपनी दू, खभरी कहानी सुना कर बोली, चाचा जी, मुझे थोड़ा सा जहर दे दो, मैं अपनी सास को मार कर उस से छुटका अंजली के चाचा एक अकलमंद इंसान थे, वो उसकी समस्या समझ गए और उसके समाधान का एक तरीका निकाला और कहा, बेटी, अगर तुम अपनी सास को मारने के लिए जहर का इस्तिमाल करोगी तो सब लोगों को तुम पर शक हो जाएगा और तुम जेल चली जाओगी, इसलिए मैं तुम्हें एक ऐसी दवा दे रहा हूं कि जिससे धीरे-धीरे शरीर में जहर का असर होता जाएगा और फिर तुम पर किसी को शक भी नहीं होगा, बेटी, तुमको ये काम करना है कि रोजाना कुछ अच्छा खाना पका कर उसमें ये दवा डाल देना, और हाँ, इस बात का ध्यान जरूर रखना कि तुम इतने दिनों तक अपनी सास के साथ बहुत महबद और प्यार से रहना ताकि किसी को तुम पर शक भी ना हो सके, उनसे लड़ाई जगडा मत करना, उनकी हर बात मानना और अपनी मा की तरह उनके साथ बरताव करना, अंजली ने अप पिर बहुत सलीके से एक प्लेट में खाना सजाकर मुस्कुराती हुई अपनी सास को खाना पहुचा देती। जब भी उसकी सास उस पर गुसा होती तो वो बड़ी खामोशी से उनकी बातों को सुनती और अपने गुसे को काबु में रखकर चाचा की सलाह के अनुसार अपन नहीं देती है तो सास को भी बहु से महबद हो गई और वो उसको अपनी बेटियों की तरह मानने लगी। मैं अपनी सास को तुम्हारी जड़ी बूटी नहीं खिला रही हूँ क्योंकि अब वह मेरा बहुत ख्याल रखती है। इसलिए चाचा अब आप मुझे कोई ऐसी दवा दीजिए जिसकी वजह से मेरी सास के जिसम से उस जहर का असर बिलकुल खत्म हो जाए। चाचा ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटी, तुमको डरने की जरूरत नहीं है, मैंने तुमको उस दिन जहर नहीं दिया था, बलकि तुम्हारी सास के लिए ताकत की दवा दी थी, क्योंकि जहर तुम्हारे दिमाग और व्यभार में था, लेकिन अब तुमने अपने प्यार और मुहबत से उस जहर को खत्म कर दिया है, जाओ और एक खुशाल जीवन जियो, याद रखना, हमारा व्यभार, हमारे शब्द और लहजा तै करता है कि दूसरे हमारे साथ कैसा व्यभार करते हैं, यदि आप चाहते हैं कि दूसरे आपका सम्मान करें और अपने अधिकार